दोस्तों, इस धरती के इतिहास में अंकित सभी राजाओं और महाराजाओं की महानता और उदारता के बीच सिर्फ एक ही शख्स रोशनी की मानिंद अनंत तक जगमगाता रहेगा। वे शख्स है दोस्तों सम्राट अशोक। दोस्तों, हर हिंदुस्तानी के गर्व के पात्र सम्राट अशोक के सारे के सारे भारतीय उपमहाद्वीप पर दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व से लेकर दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व तक राज किया। इनकी कई कहानियों का उल्लेख दिव्यवदान और महावंशा किताबों में दिया गया है। दोस्तों, अशोक स्तंभ सम्राट अशोक की आत्मा को संजोए भारत की शान का प्रतीक बनकर अपनी महानता का डंका पीटता रहा है। लेकिन क्या आपने कभी सम्राट अशोक से संबंधित ऐसी कोई कहानी सुनी है जिससे कि शायद आपको सम्राट अशोक के व्यक्तित्व के बारे में एक ऐसी ही जानकारी दे जिससे आप इनकी और इज्जत करें? हेलो दोस्तों, मैं हूं संदीप, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Gyan बुलेटिन। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबाएं, क्योंकि हम इसी तरह के ज्ञानवर्धक वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक कहानी है सम्राट अशोक द्वारा नियुक्त किए गए नौ अज्ञात लोगों की, जिनको नौ किताबों को संरक्षित करने का कार्य सौंपा गया था। दोस्तों, इन नौ किताबों में नौ अलग-अलग प्रकार की विद्याओं का विस्तार से वर्णन किया गया था। इनका काम इन पुस्तकों को गलत हाथों में आने से बचाना था। दोस्तों, टैलबोट मंडी नामक अंग्रेजी लेखक ने इस कहानी का आधार लेकर 1923 में एक उपन्यास प्रकाशित किया था, जिसका नाम था 9 unknown man. दोस्तों, इन नौ किताबों में निम्नलिखित विषयों पर भरपूर एवं सटीक ज्ञान था। दोस्तों, जिसमें पहला ज्ञान था राजनीति के बारे में। दोस्तों, इस किताब में राजनीति से संबंधित चीजों का वर्णन किया गया था। कहते हैं कि इस किताब में राजनीति पर दिया गया ज्ञान इस संसार के किसी भी देश पर आसानी से लागू किया जा सकता था। दोस्तों, कहने का अर्थ यह है कि इस किताब में यूनिवर्सल राजनीति की विद्या दी गई थी। दोस्तों, दूसरा किताब है शारीरिक क्रिया विज्ञान के बारे में। दोस्तों, इस किताब में शारीरिक विज्ञान से संबंधित ज्ञान शामिल था। इस किताब में आदमी को छूने मात्र से ही कैसे मृत्यु प्रदान की जा सकती है, इस पुस्तक में इसी प्रकार के कई अन्य चीजों के बारे में लिखा हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि जूडो इस पुस्तक से रिसा हुआ ज्ञान है। दोस्तों, तीसरा किताब है सूक्ष्म जैविक के बारे में। इस किताब में सूक्ष्म जैविक से संबंधित ज्ञान प्राप्त किया गया था। इस किताब में तरह-तरह के अज्ञात दवाइयों के बारे में लिखा गया था। चौथा पुस्तक है धातुओं और रूपांतरण के बारे में। ऐसी कई कहानियां हैं कि पुराने जमाने में मंदिरों में सोने की कमी हो जाने पर किसी अज्ञात ठिकाने से सोने का रिसाव होने लगता था। दोस्तों, पांचवी किताब में संसार पर आधारित ज्ञान था। सभी तरह का संसार, चाहे वह सांसारिक हो या अलौकिक। इस बात को ध्यान में रखना जरूरी है कि यह किताब 2500 साल पहले लिखी गई थी। दोस्तों, छठा किताब गुरुत्वाकर्षण के रहस्यों पर आधारित थी। दोस्तों, सातवां पुस्तक का नाम था विश्वपति। दोस्तों, सातवीं किताब में इंसानी पहुंच के बाहर विश्वपति के ज्ञान पर आधारित थी। दोस्तों, आठवीं किताब में प्रकाश की ताकतों के बारे में लिखा गया था। और दोस्तों, अंतिम नौवां किताब था समाजशास्त्र के बारे में। नौवीं किताब समाजशास्त्र के ज्ञान पर प्रकाश डालती थी। दोस्तों, इन नौ आदमियों से कहीं न कहीं गंगा की चिकित्सक शक्तियों के ज्ञान के बारे में संबंध रखता था। ऐसा मानना गलत नहीं होगा कि वे सम्राट अशोक ही थे जिन्होंने एक ऐसे दल की स्थापना की जिसे पश्चिम में इल्यूमिनाटी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, माना जाता है कि इन नौ लोगों के धर्म की कोई पहचान नहीं बताई गई है। ये नौ अज्ञात लोग पूरे संसार की उन्नति के लिए समर्पित थे। यह सम्राट अशोक की महानता का प्रमाण है। दोस्तों, इन नौ अज्ञात लोगों ने साल दर साल सभ्यताओं को बनते बिगड़ते देखा है। कहीं ऐसा ना हो कि इन सहनशील लोगों की महानता हमेशा के लिए गुमनाम ही ना रहे। दोस्तों, यह सच्चाई है या मिथक, यह सोचना आप पर निर्भर करता है। दोस्तों, यह सच्चाई काफी हद तक सच्ची भी लगती है और एक मिथक भी। दोस्तों, अगर सम्राट अशोक ने ऐसा कोई कार्य किया था तो वे जाहिर तौर पर दुनिया के इतिहास में महान शासक थे। तो ये थी दोस्तों सम्राट अशोक के नौ रहस्यमयी लोगों के बारे में। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आता है तो आप हमें कमेंट कीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।